So hello students, आज के इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं हमारा लास्ट फंडामेंटल राइट रह गया था constitutional remedies. ओके, हमने फाइव, अ, अ, जो हमारे फंडामेंटल राइट है वो हम डिस्कस कर चुके हैं। मैंने आपको कहा था कि जो constitutional remedies है ये सिक्स्थ फंडामेंटल राइट है और ये आर्टिकल 32 के अंदर आता है। और मैंने आपको एक बात बताई थी कि ये सबसे इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है। क्यों? क्योंकि इसके द्वारा ही हमारे जितने भी फंडामेंटल राइट हैं, चाहे वो राइट टू फ्रीडम हो, राइट टू इक्विटी हो, उन सबको प्रोटेक्शन दी जाती है। ओके, आर्टिकल 32 ये कहता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कि अगर हमारे किसी भी फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन होता है या उल्लंघन होता है तो हम डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ठीक है, डायरेक्टली हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट इसके लिए हमारे, हमारे लिए आ, सुनवाई करेगा और हमें प्रोटेक्शन देगा। जैसे यहाँ भी लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के लिए आर्टिकल 32 है। और आपसे क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं क्या सुप्रीम कोर्ट ही केवल हमारे फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करता है? तो इसका आंसर होगा नहीं, हाई कोर्ट भी हमारे फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करते हैं। तो दोनों करते हैं, ये ध्यान रखना। तो क्वेश्चन कई बार घुमा के पूछा जाता है, तो आप ये ध्यान रखो। तो सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के तहत हमारे फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करता है और वहीं हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के तहत हमारे फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करता है। और हमारे फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए वो क्या इशू कर सकते हैं? writ इशू कर सकते हैं। ठीक है, वो हमारे लिए क्या इशू कर सकते हैं? writ इशू कर सकते हैं। अब writ क्या होते हैं इसको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे कि writ होता क्या चीज़ है। ओके, तो constitutional remedies आपको समझ आ गया होगा आप। और बेसिकली डॉक्टर, डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। अच्छा, आप मुझे बताओ कि बी आर अंबेडकर जो थे वो उनकी क्या पोजीशन थी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, क्या रोल था उनका? मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताओ कि बी आर अंबेडकर क्या पोजीशन थी, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। जिसने, अ, फर्स्ट चैप्टर पढ़ा होगा उसे इसके बारे में पता होगा। Very important question for your exam. Okay, तो constitutional remedies जो है उसको स-, जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर थे, उन्होंने कहा था कि constitutional remedies ये हमारे संविधान का, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हार्ट एंड सोल है, मतलब हमारे संविधान की आत्मा है और दिल है बेसिकली। तो ये किसने बोला था? डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है लास्ट ईयर्स में, ठीक है, कि ये जो लाइन है वो किसने बोली थी। तो नाम याद रखना, डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है। चलिए डिस्कस करते हैं कि जो, जो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट है वो किस तरीके से हमारे अधिकारों के लिए writ इशू करता है, writ जारी करता है। ओके, तो फर्स्ट है हैबस कॉर्पस, या इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, बंदी प्रत्यक्षीकरण। ओके, ये रहा बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो हैबस कॉर्पस या बंदी प्रत्यक्षीकरण, चलो एक बात मैं कॉमन से आपको बता देता हूँ। हैबस कॉर्पस का मतलब होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। देखो यहाँ पे साफ, आ, लिखा हुआ है बंदी, बंदी मतलब मुजरिम।
और प्रत्यक्षीकरण मतलब उसको पेश करना। ओके, तो नाम से पता लग जाएगा, बंदी को पेश करो मतलब कि अगर पुलिस किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करती है, अरेस्ट करती है, तो 24 घंटे के अंदर, कितने, 24 घंटे के अंदर उसको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ेगा। इसी को बोलते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण या भी या फिर हैबियस कॉर्पस। ध्यान रखना, क्योंकि पुलिस कभी भी डिसाइड नहीं करती कि कोई व्यक्ति गिल्टी है कि नहीं गिल्टी है। ये डिसाइड कौन करता है? हमारा कोर्ट। कोर्ट बताता है कि ये व्यक्ति गिल्टी है कि नहीं है। एक और होता है एक्यूज। एक्यूज मतलब कि इस पर आरोप लगाया जाता है, और डिटेन मतलब उसको जब आरोप सिद्ध हो जाता है। तो ध्यान रखना, पुलिस के पास अधिकार नहीं है किसी व्यक्ति को आ, किसी व्यक्ति को चोर साबित करने का या फिर आ, उसको आ, एक तरीके से मुजरिम साबित करने का। वो काम किसका है? वो काम हमारी जुडिशरी का है और जुडिशरी इसको करती है। तो हैबियस कॉर्पस समझ आ गया कि किसी व्यक्ति को जब अरेस्ट किया जाता है 24 घंटे के अंदर मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ता है। फिर मैजिस्ट्रेट बताता है कि उस व्यक्ति के साथ क्या किया जाएगा, या तो मजिस्ट्रेट से बोलेगा छोड़ दो, और या फिर उसको पुलिस रिमांड में भेज दिया जाएगा। ओके, ये होता है। अगला है मैंडमस, या इसको हम हिंदी में बोलते हैं परामादेश। ओके, क्या बोलते हैं? परामादेश। परामादेश क्या होता है ये भी आपको मैं बता देता हूँ। परामादेश कुछ ऐसा है कि मान लो कि कोई व्यक्ति है, ठीक है, मान लो कोई मान लो कोई आईएएस ऑफिसर है, मान लो कोई कलेक्टर है, ठीक है, और वो कलेक्टर अपनी पावर का मिसयूज़ कर रहा है। ओके, मतलब अपनी पावर अपनी पावर से वो करप्शन कर रहा है एक तरीके से, पैसे के थ्रू लोगों का काम करवा रहा है कहीं ना कहीं, तो जो है उसके खिलाफ सरकार जो है एक्शन ले सकती है, उसको रोक सकती, उसको आदेश जारी कर सकती है कि भाई आप अपनी पावर का मिसयूज़ क्यों कर रहे हो। ठीक है, वैसे आपकी जो एनसीईआरटी है उसमें इन पांचों को अच्छे से अच्छे से मतलब उसमें जो डेफिनेशन है वो प्रोवाइड आपको हो रखी है। मैं आपको समझा रहा हूँ जस्ट कि परामादेश का मतलब है क्या। तो परामादेश क्या है कि अगर कोई अथॉरिटी, क्योंकि एनसीईआरटी में क्या होता है थोड़ी बुकिश लैंग्वेज होती है, वहाँ पे थोड़ा सा डिफाइन करके उसे नहीं वो दिखाते हैं, तो मैं वो आपको बता रहा हूँ। यहाँ प्रा, जो परामादेश है या इसको हम मैंडमस कहते हैं, इसका मेन मोटिव क्या है कि अगर कोई भी सरकारी अधिकारी है वो अपनी पावर का मिसयूज़ करता है तो सरकार उसके खिलाफ जो है writ जारी कर सकती है, ये भी आप ध्यान रखना। ओके, तो ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला है prohibition, या इसको हम हिंदी में बोलते हैं निषेध आदेश बोल देते हैं कई बार, तो प्रतिषेध भी बोल देते हैं, कभी निषेध आदेश भी बोल देते हैं, दोनों एक ही है, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। English में क्या बोलते हैं? prohibition. Prohibition कुछ इस तरीके से है कि मान लो कि आ, सरकार है, आ, मतलब कोई निचली अदालत है, कोई लोअर कोर्ट है, उसने एक ऐसा डिसीजन दे दिया जो इनके अधिकार में नहीं था। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, गाँव है, आ, एक गाँव है, मान लो एक्स गाँव है, ठीक है, इस गाँव में एक लड़क, एक मतलब दो युवा थे जो टीनेजर्स थे, उन्होंने लव मैरिज कर ली एक तरीके से, ठीक है। अब गांव वाले क्या बोल रहे हैं, भाई इन्होंने तो गलत करा है, इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि गांव में जो है थोड़ा रेडिकलिज्म होता है थोड़ा सा, तो वो उनका उन दोनों का क्या करेंगे, अपोज करेंगे।
तो ये मामला कहाँ जाएगा, पंचायत में जाएगा। तो पंचायत क्या कर सकती है, गांव वालों के प्रेशर में आके हो सकता है इनको मौत की सज़ा दे दे, ओके, डेथ सेंटेंस दे सकती है। तो अगर, लेकिन जो पंचायत है उनके पास ये अधिकार नहीं है कि किसी व्यक्ति को डेथ सेंटेंस दे सके। तो मतलब अगर कोई लोअर कोर्ट, मैं निचली अदालत भी शामिल कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, पंचायत भी इसमें शामिल कहीं ना कहीं होती है, तो अगर वो अपने आधिकारिक क्षेत्र, मतलब जो उनका अधिकार है, जो उनका अधिकार है, मतलब अपने अधिकार से कुछ अलग काम करे, गलत काम करे, तो सुप्रीम कोर्ट उनके डिसीजन को बदल सकता है, चेंज कर सकता है। ओके, मान लो पंचायत ने बोल दिया कि भाई इनको डेथ पेनल्टी दी जाएगी, तो सुप्रीम कोर्ट बोलेगा भाई पंचायत को किसने अधिकार देगी इनको डेथ पेनल्टी दे सके, क्योंकि ये इनके अधिकार में आता ही नहीं है कि डेथ पेनल्टी हो, और वैसे भी ये तो उनका फंडामेंटल राइट है, ठीक है, मतलब ये तो उनका राइट है, राइट टू प्राइवेसी, वो किसी से भी शादी करें। ओके, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो अधिकार है, जो पंचायत का अधिकार है, उसको supreme court null and void कर सकता है, उसको भी रोक सकता है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट अधिकार है कहीं ना कहीं जो writ के जारी करके रोका जा सकता है। अगला है quo warranto. Quo warranto बोले या इसको हम बोलते हैं अधिकार पुच्छ। अधिकार पुच्छ नाम से आपको पता लग गया होगा, अधिकार पूछना कि मान लो कि कोई व्यक्ति है वो गलत तरीके से किसी पोजीशन में आ चुका है, फॉर एग्जांपल उसने पैसे देके किसी पोजीशन को एक्वायर कर लिया है, वो उस पोजीशन में आके बैठ चुका है, काम कर रहा है, तो कहीं ना कहीं उसको रोका जा सकता है, सरकार उसको उसके पद से हटा सकती है। आपने एक वर्ड सुना होगा, काफ़ी फेमस चल रहा है, नेपोटिज्म। नेपोटिज्म में क्या होता है कि मतलब परिवारवाद, कि मतलब अगर किसी का चाचा विधायक है तो then आ, वो अपनी ही मनमानी चलाते हैं कहीं ना कहीं, और ठीक है, और ऐसे बहुत से केस में देखने को मिलता है जहाँ पे नेपोटिज्म का कहीं ना कहीं रोल होता है। तो quo warranto मतलब अगर किस कोई व्यक्ति ऐसे पद पर बैठा हुआ है जहाँ पे उसका कोई अधिकार नहीं है, तो सर सुप्रीम कोर्ट या फिर जो, जो कोर्ट है वो उससे पूछ सकती है कि भाई आप किस हक से यहाँ बैठे हुए हो, आपका कोई अधिकार है कि नहीं है, तो then उसको उसके पद से हटाया जा सकता है, ये भी आप ध्यान रखना। अगला है certiorari, या इसको हम बोलते हैं उत्प्रेक्षण writ. उत्प्रेक्षण writ भी ध्यान रखना। certiorari का मतलब ये होता है कि मान लो कोई ऐसा केस है जो लोअर कोर्ट में आया हो, लेकिन उस पर सही से सुनवाई नहीं हुई, मतलब उस पर लोगों का इतना ध्यान नहीं गया, तो सुप्रीम कोर्ट उस केस को अपने पास बुलाकर उसमें दोबारा से सुनवाई कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपने एक बहुत फेमस केस हुआ था अभी एलजीबीटी को लेकर। एलजीबीटी कम्युनिटी जो है हमारे यहाँ पे, लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर जो लोग होते हैं, उनके ऊपर केस हुआ था एक, उनके लेकर का केस हुआ था। तो पहले वो लोअर कोर्ट में आया होगा, जब लोअर कोर्ट में सर इतना ध्यान नहीं था, सुप्रीम कोर्ट ने उसको ध्यान दिया। Then supreme court ने क्या बोला कि जो एलजीबीटी कम्युनिटी है इनको राइट टू मैरिज है, किसी से भी शादी कर सकते हैं, डिपेंड करता है वो किसी से भी करे, ठीक है, क्योंकि ये राइट टू प्राइवेसी के अंदर आता है। तो कहीं ना कहीं ऐसे ऐसे फैसले देखने को मिले जहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट था उन्होंने लोअर कोर्ट के जो फैसले होते हैं उनको भी आ, ऊपर अपर करा, ऊपर बुलाया, then उसके ऊपर फैसले दिए। सबसे फेमस एग्जांपल जो है वो एलजीबीटी का ही है, आपने बहुत फेमस न्यूज़ में भी था ये, सेक्शन 377 का नाम सुना होगा आपने। तो ये बेसिकली एलजीबीटी कम्युनिटी के लिए था, जिसमें बोला गया कि ये मैरिज कर सकते हैं, ये लीगल है, पहले ही लीगल नहीं था। ओके, क्योंकि फंडामेंटल राइट है इनका भी, राइट टू प्राइवेसी के अंदर ये आता है। ओके, राइट टू प्राइवेसी कहाँ आती है? राइट टू प्राइवेसी आती है आर्टिकल 21। आप बोलोगे सर राइट आप इक्कीस ए में आती है, सॉरी राइट टू प्राइवेसी। तो 21 जो आर्टिकल 21 है उसके अंदर बहुत से अधिकार आते हैं, ये ध्यान रखना। और मैंने आपको बताया था राइट टू लिव भी इसी के अंदर आता है कि जीवन जीने की स्वतंत्रता वो भी इसी के अंदर आपकी आती है। ओके, तो कॉन्स्टिट्यूशनल जो आपके fundamental rights है हम कवर कर चुके हैं। constitutional remedies क्या है ये भी कवर कर चुका हूँ मैं। ये इससे भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है, जैसे आ, एक अलग अलग करके भी इनको पूछा जा सकता है। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका क्या आ सकता है इस चैप्टर से, बिल ऑफ राइट्स लिख सकते हो जिसको लिखना हो। तो first question bill of rights से लेकर आता है, जिसको हम अधिकारों घोषणा पत्र बोलते हैं। सेकंड क्वेश्चन निवारक नज़रबंदी से लेकर आता है, जिसको हमने बताया था preventive detention बोलते हैं। Third question very important, difference between DPSP and fundamental right, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है और ये आता है आपके एग्जाम में। फोर्थ क्वेश्चन constitutional remedies से क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, इनमें से एक पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है कि इन इन पांचों में से एक कोई भी पॉइंट दे देगा, तो ये भी याद रखो आप, ठीक है। अगर आपको डिफरेंस पता है फंडामेंटल और डीपीएसपी में, तो डीपीएसपी का टॉपिक आपके लिए आसान ही होगा। ये लास्ट टॉपिक रह गया है, वैसे मैं इसको कवर करा ही चुका हूँ, लेकिन फिर भी आ, थोड़ा बहुत और समझ लो कि क्या इंपॉर्टेंस है डीपीएसपी की। डीपीएसपी मैंने आपको बताया था कि डीपीएसपी की फुल फॉर्म क्या होती है, directive principle of state policy, या इसको हिंदी में क्या बताया था मैंने, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ओके, तो इसमें मैंने क्या बताया था कि जो एक स्टेट होता है, स्टेट फॉर एग्जाम्पल जैसे हरियाणा है, ठीक है, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, तो जो स्टेट है इसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने लोगों के लिए, मतलब ये अपने लोगों के लिए क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता। फॉर एग्जांपल उनको अच्छी वाटर सप्लाई दे सकता है, इलेक्ट्रिसिटी दे सकता है, अच्छा एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर दे सकता है, रोड रोडें अच्छी बना सकता है कहीं ना कहीं, एजुकेशन पॉलिसी अच्छी बना सकता है, हेल्थ पॉलिसी अच्छी बना सकता है। ओके, वुमेंस के लिए स्पेशल कुछ प्रोविज़न रख सकता है। फॉर एग्जांपल जैसे आपने सुना होगा लाडली योजना, ठीक है। तो मतलब कि एक स्टेट जो है वो अपने नागरिकों के लिए क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, क्या अच्छी बातें हैं उसके लिए, वो सब किसके अंदर रखा गया, डीपीएसपी के अंदर अंदर रखा गया है। ओके, और डीपीएसपी किस आर्टिकल से कहाँ तक है? आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल 51 तक आपके डीपीएसपी आते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है, मैंने बताया ना आपको कि आपको एनवायरनमेंट सेफ्टी अच्छी दे सकता है, एजुकेशन के लिए अच्छा काम कर सकता है, एम्प्लॉयमेंट हो गया, एंटी एरक का मतलब था शराब, शराबबंदी कर सकता है। जैसे आपने देखा ना बिहार के अंदर क्या हुआ, शराबबंदी कर दी, ठीक है। तो ये भी कहीं ना कहीं डीपीएसपी के अंदर ही आता है। जैसे हॉस्पिटल फैसिलिटी, हॉस्पिटल फैसिलिटी अच्छी दे सकता है आपको, इलेक्ट्रिसिटी अच्छी दे सकता है, ठीक है। तो जो भी वेलफेयर प्रोग्राम है वो दे सकता है, पेंशन की व्यवस्था कर सकता है फार्मर्स के लिए। तो जो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो सब दी जाती है डीपीएसपी के अंदर। और मैंने बताया था कि जो डीपीएसपी है वो जस्टिएबल नहीं है, ठीक है। मतलब कि अगर कोई स्टेट ये अपने लोगों को देता है तब भी ठीक है, और अगर नहीं देता तब भी ठीक है। ये एक स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो दे या ना दे, ओके। तो बहुत से स्टेट देते भी है। फॉर आपने देखा होगा दिल्ली के अंदर क्या है, दिल्ली में बस सर्विस, अ, जो है दी गई, फैसिलिटी दी गई। तो ये स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है, हर स्टेट कर सकता है, लेकिन depend on state, state to state, okay. तो ये किसके अंदर आता है, बेसिकली डीपीएसपी के अंदर सारी चीज़ें आती है। तो आपको समझ आ गई डीपीएसपी अपने आप में ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ओके। फंडामेंटल राइट तो है ही है ही, वो तो इंपॉर्टेंट है ही सबके पास है, लेकिन डीपीएसपी भी उतने ही ज़रूरी है जितने फंडामेंटल राइट, ओके। तो ये भी पॉइंट ध्यान रखना। ये मैंने आ, सारे डीपीएसपी इसमें मैंने इंक्लूड कर दिए हैं, ठीक है। चाहे तो हमको पॉज करके देख सकते हो। मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि इलेवेंथ क्लास के जो स्टूडेंट है बेसिकली उनका जो लेवल है मैं उनको, उनको कवर करा चुका हूँ, लेकिन अगर आपको जानना ही है एक्स्ट्रा तो ये है, आप इसको पॉज करके इनको अच्छे से देख सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल पंचायती राज व्यवस्था, जो स्टेट है वो अपने लोगों को पंचायती राज व्यवस्था दे सकता है, लेकिन आज तो पंचायती राज व्यवस्था एक कानून बना दिया है, ठीक है। वो बताऊंगा मैं आपको, एट चैप्टर में डिस्कस करेंगे पंचायती राज व्यवस्था के बारे में, ठीक है। और भी ऐसे एग्रीकल्चर के लिए रिफॉर्म कर सकता है, तो बहुत सारे इश्यूज हैं, ओके। तो ये सब चीज़ें मेरे को आपको बतानी थी। आज के लिए इतना ही, ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है आपका, ओके। आपकी कोई इंक्वायरी हो वो मुझे आप बताओ, ओके। जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा है, फॉर एग्जांपल क्वेश्चन क्या पूछा आपसे मैंने, एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा कि जो डी, जो, आ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे उनका क्या रोल था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में। और सेकंड क्वेश्चन मैं आपसे पूछा कि जो डीपीएसपी है वो हमने किस स्टेट से, किस कौन सी कंट्री से हमने बोरोड किए हैं, ठीक है। लास्ट क्लास में मैंने क्या पूछा था, फंडामेंटल राइट का पूछा था मैंने कि फंडामेंटल राइट हमने कहाँ से बोरोड किए हैं, तो फंडामेंटल राइट हमने बोरो किए हैं यूएसए से, ओके। तो ये ध्यान रखना। आप वैसे डीपीएसपी को ज़्यादा डीपीएसपी हमने किस कंट्री से लिए हैं, ओके। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video.